Hello everyone, welcome to my channel Pretty Priya TV. अगर आप मेरी कोई भी वीडियो मिस नहीं करना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखने से पहले मुझे सब्सक्राइब जरूर करें। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे घर बैठे आप अपने लिए नेचुरल वैक्स बना सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं।
इसे बनाने के लिए हमें चाहिए आठ चम्मच Sugar यानी चीनी।
अब हम लेंगे चार चम्मच Honey यानी शहद। इसके बाद हम इसमें वाटर ऐड करेंगे चार चम्मच और आखिरी में मैं इसमें ऐड करूंगी Lemon Juice आधा चम्मच या फिर नींबू का रस। अब इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिला लें। अब एक छोटे बर्तन में मैं इस मिक्सचर को ट्रांसफ़र कर लूँगी।
अब मैं इसे थोड़ा गर्म कर लूँगी।
जब तक कि Sugar अच्छे से कैरेमलाइज ना हो जाए। याद रखें कि आप इस मिक्सचर को चलाते रहें ताकि Sugar नीचे लगे ना। अगर आपको लगता है कि मिक्सचर ज़्यादा थिक हो गया है तो आप इसमें थोड़ा और पानी भी मिला सकते हैं। ये एक परफेक्ट KATORI WAX है जो आपके facial hairs को आराम से रिमूव कर देगी। आप चाहें तो इस वैक्स से आप अपने facial hairs के साथ साथ बॉडी के हेयर्स भी रिमूव कर सकते हैं, लेकिन ये मेनली facial hairs को रिमूव करने के लिए ही बनी है। याद रखें कि इस वैक्स को लगाने से पहले आपकी स्किन के ऊपर कोई भी मॉइस्चराइजर ना लगा हुआ हो। ये आपके बालों को हटाने के साथ साथ आपकी स्किन को मॉइस्चराइज भी करेगा और आपकी टैनिंग भी रिमूव करेगा। इस वैक्स को यूज करने से आपकी हेयर ग्रोथ पहले से कम हो जाएगी। अब इसको स्टोव से उतार कर ठंडा कर लें। इस्तेमाल करने से पहले इसको दोबारा गर्म करना ना भूलें। इस वैक्स के साथ हम कागज़ के स्ट्रिप्स का इस्तेमाल करेंगे। तो अब मैं आपको बताऊंगी कि इस वैक्स को इस्तेमाल कैसे करना है। इसका एप्लीकेशन करने के लिए मेरी सिस्टर मेरी हेल्प कर रही है। सबसे पहले बटर नाइफ की मदद से आप इस वैक्स को अपनी स्किन पर लगा लें। वैक्स लगाने के तुरंत बाद उस पर जल्दी से एक स्ट्रिप लगा लें। अब इस स्ट्रिप के ऊपर आप हल्के हाथ से प्रेशर दें ताकि ये स्ट्रिप वैक्स में अच्छे से चिपक जाए। अब हेयर की अपोजिट ग्रोथ से इस वैक्स को हल्का हल्का सा निकालें। होममेड वैक्स के बहुत सारे अच्छे बेनिफिट्स होते हैं एज कंपेयर टू वो वैक्स जो कि हमें मार्केट में अवेलेबल होती है। सिंस हमने ये वैक्स घर पे बनाई है और इसमें सारे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स ऐड हुए हैं तो ये आपकी स्किन को सॉफ्ट एंड ग्लोई भी बनाएगा। आप देख सकते हैं कि इस वैक्स को एक ही बारी में अप्लाई करने से सारे बाल निकल गए हैं और स्किन बिल्कुल मॉइस्चराइज हो गई है। अब वैक्सिंग करने के बाद आप अपनी बॉडी पर कोई भी मॉइस्चराइजर लगा लें। याद रखें, कभी भी वैक्स करने के बाद आप गर्म पानी से ना नहाएं। तो ये थी मेरी आज की एक्सक्लूसिव होममेड नेचुरल वैक्स। तो आप भी इसे यूज़ करें और अपना एक्सपीरियंस कमेंट सेक्शन में शेयर करें एंड मेरी वीडियोस को लाइक करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं फिर आऊँगी एक और भी न्यू इंटरेस्टिंग डीआईवाई के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।